तो निफ्टी का जो आज का क्लोजिंग है वो 17,554 का आया आज गैप के साथ खुलें के बाद भी मार्केट होल डे ट्रेंडिंग रही प्राइस नीचे ही आते रहा एंड हम कई दिनों से बात कर रहे थे कि अगर यह प्राइस नीचे क्यों अगर कंटिनू होती है देन हम लोग यह डेली में 200 का जो एम है इसको टेस्ट होते हुए देख सकते हैं तो निफ्टी ने भी आज इसको टेस्ट कर लिया बैंक निफ्टी ने भी इसको टेस्ट कर लिया तो अभी जहां पर निफ्टी खरी है 17,550-500 का जो लेवल है यहां से आप देखोगे तो यह सब ऐसा जगा है जहां से यह सब्सकर कर सकते हैं और प्राइस को यहां पर भी झॉब फॉजिंगं के देखोगए सत्रह son 50 550 47 पर का लिच के बढलेकर घ्र सकता सा को यह सब जो है breaksे अधेर से गौर्ण यह काम कर सकता है अभी और डेली का 200 एसे भी एक support की तरह काम करता है हमेशा तो उस हिसाब से यह जो area है यहां पर जो हमको trade plan करना होगा वह कम quantity के साथ में अभी trade plan करना होगा अगर selling pressure का देखे तो price तो दिरे दिरे नीचे आही रही है यह ब्रेक आउट हमारा फेल हो गया और यह अगर चैनल अगर प्रॉपर अगर काम करता है तो चैनल के हिसाब से तो इसको slow and steady वापस नीचे तक आ जाना चाहिए यह support अगर sustain कर ले 7350 का जो budget day के दिन का low है यह अगर support की तरह अगर काम कर जाए तो well and good क्योंकि अब देखो यह area support है जब प्राइस यहां पर डबलू बना के ऊपर गई थी तो यह हमारा support की तरह काम करेगा और यहां पर यह gap भी है तो कहीं न कहीं यह gap भी हो सकती है price अगर यहां से continuity में अगर नीचे की और आती है continue अगर यहां से selling continue रहा और price नीचे आती रही तो अभी यहां पर भी इसको क्या बहुता है support मिल सकता है 17430 के पास में budget day का low तो एक strong support की तरह काम करेगा यह अगर budget day का low अगर break होता है तो हम एक sharp aggressive selling देखने को मिलेगा क्यूंकि उसके बाद नीचे में कुछ है नहीं आप देखो तो अगर support की अगर बात करें तो अगर यह low अगर break होगा दिन हम लोग यह low को टेस्ट होते हुए देख सकते हैं अभी देखते हैं कि price किस तरीके से काम करता है जो major support है अभी निफ्टी के लिए वह 17350 के पास का रहेगा budget day का low का यह अगर break होता है दिन हम लोग एक aggressive और sharp selling देख सकते हैं निफ्टी में नीचे की और का और level की बात कर लेगा डेली में पंदर मिनट के टाइम फ्रेम में जो निफ्टी अगर कल इसके ऊपर जाती है 17600 के ऊपर जाती है तो हमारा first target हो जाना चाहिए 17650 के पास का यह सब जगह पे and second target हमारा 17690 का उपर जब भी buy side का हम लोग अभी trade प्लान करेंगे तो हमारा quantity कम होना चाहिए क्योंकि market जब भी अभी उपर की और जब भी जाएगी अगर देख ले तो नीचे का आज का लोग अगर वापस से ब्रेक हो जाता है तो हमारा second first target हो जागा 17400 के पास का and second target हम लोग प्लान कर सकते हैं 17450 के पास का अब हम लोग bank nifty का अगर देखे तो bank nifty का भी देखो आपकी यह वापस से अपने 200 पे आ गया and यह वाला जो ट्रेन लाइन था जो करोना के टाइम से चला रहा रहा प्राइस ने वहां पर अभी support लिया है मतलब अभी halt किया है एक तरीके से बोले तो और वापस है यह भी जो पूरा जोन ही एक तरीके से support की तो यह उहां लूबे दो ट्रेयन लाइन से चली हा रहा है तो यह जड़ी होरे है दो नीचे का एक की फ्रेंट पड़ सकते हैं जो कहीं इन न कहीं यह एरिया तक हो सकता है यह support area के पास तक हो सकता है 38,450,400 के पास का हम लोग target देख सकते हैं आने वाले time में अगर हमारा यह वाला support अगर break हो जाता है 39,400 का तो लेकिन जब तक यह area सब मतलब की यह सब जब तक यह hold कर रहा है position यहां पर तब तक कोई दिक्कत नहीं है प्राइस वापर से इस एरिया को टेस्ट करके ऊपर जा सकती है तो यह वाला हमारा कंडिशन है ऊपर जाने में हम लोग अभी थोड़ा सा कॉसियस रहेंगे और स्मॉल क्वाइंटिटी में ट्रेड करेंगे कि बात अगर करें तो बैंक निफ्टी अगर 40,140 के उपर निकलती है तो हम लोग बाई जा सकते हैं हमारा फॉस्ट टार्गेट हो जागा 40,240 का एंड सेकेंड टार्गेट हमारा हो जाना चाहिए 40,320 का वह अगर यह लेवल अगर निचे की अगर ब्रेक हो जाती है 39,900 का यह अगर लोग आज का अगर ब्रेक होता है तो नीचे का मारा फॉस्ट टार्गेट हो जागा 39,800 और सेकेंड टार्गेट हमारा हो जागा 39,700 का तो इस तरीके से हम लोग निफ्टी बैंक निफ्टी को कल के लिए प्लान कर सकते हैं थैंक्यू